स्रस्टा को सम्मान, स्रस्टा की रचना, स्रस्टा संगे अंतर बार्ता स्रस्टा की रचना, स्रस्टा की रचना, स्रस्टा संगे अंतर बार्ता मेघार्च को सैचिक कारेक्रम अंतरगत प्रसारित कारेक्रम साहित्य संबात को 307 श्रिंखाला मा स्वागच्छ म लुइटल दिनेश कारेक्रम नेर्देशक भगवान चंद्रग्यावाली र प्राविदीक सयात्री प्रेम लुइटल सैथ हार्दिक अईवादन गुणस्तरिय सिक्षाकालागी संचार अभियान मा जुटेको टीउ एफेम 107 मेघार्च द्वारा प्रसारित कारेक्रम साहित्य संबात को दयलोगारी सकेका छों यस कारेक्रम मा बाचित कविता अमस साहित्यकार टंक उप्रेतिको हो हमिले यस कविता अमसलाई अनुभुतिका अक्षर हरु कविता संग्रह भित्रको फुलको छाया शिर्षक को कविता बाट उठाये का हो रत्मराज लच्मी क्यामपस मा अध्यान्दरत स्रिजन्शिल युवा पत्रकार समुहले तयार पारेको साप्ताहिक कारेक्रम साहित्य संबाद प्रतेक हप्ता बुदबार बिहान 37 पजे देखी आठ पजे सम्म प्रसारण होने गर्द छा येस कारेक्रम का अबधिवर हमी स्रस्टा रस्रिजना को परिक्रमा गर्छों स्रस्टा संग कुराकानी साथ है स्रस्टा का रचनाहरू स्रस्टा का अबाज मा सुनाओ छों चिठी पत्रवाट प्राप्त स्रिजना का साथ है साहित्तिक मुल्यवाय का गीत्र कभित हरुपनी प्रस्तोत गर्छों सदैं जहीं आज साहित्त्य संबाद को एउटा नय स्रिंखला मां हमी साहित्त्यकार टंक उप्रेती संग साहित्तिक गफगाफ कर देशों यहालाई साहित्त्य संबाद मां स्वाग छों धन्यबाद सबैस्ट्रो तारुमां मेरो नमस्कार हमीं डिए फेमबाट प्रसार हुदने साहित्त्य संबाद कायरेक्रम को 360 देशला मां चों एउटा नय स्रिंखला यहां संग बनाउदै छों हमी गाफ काफ करने ने छों, तर सुरू मां एउटा कभिता स्त्री जना सेनू देखना सकें छो, उसले रिदयलाई गीत मां बदल्यो रधेराई बेर गाई रयो, अन्त्यमां चरा उड़ियो, उउर्दा मांचे को मन भित्रबाट उड़ियो, धनिबाद जापा को सनिस्चरे तिन मां जन्मनु भयो, यहां को साहितिक छेत्र मां, 2004 साल मां अनुभूतिका अक्षर हरो, 2006 साल मां सब्दहरुको नेपत्य, 2007 साल मां गजूर पगलियर जस्ता कविता कृतियरु आये, इमद्दे सुरुका 28 कृति कविता कृति होन ए छोटा कविता हरोन गजूर पगलियर र निगूरो को खरानी दुयोटा कभिताकृती ला मा कपीता हरू समेटी हे पासन औनी अरकोई उटा खंडित सपनाकु गेत निभन्द संक्रह पनी बजार में आई सके कोछ यसरी सहित्य स्रिजना का छेत्रमा नेपाली सहित्यमा एती धेरे क्रिति आई शके तपाईको स्रिजना यात्रा कसरी शुरूबायो बस्तप मा स्कूल जिबन देखी नहीं, अलिकती साहित्य मा रूची शिरजना बगो थे हो, रूची उत्पन्न बगो थे हो, तो कारण के थे हो बंदा खेरी, साहित्य लेखियो बने चे, अरू बंदा फरा कोईंचा, बने किसीम को थे हो, और धरही रमायलो कुरा चाहिस मा च बोलना पाहु थे हो, तो जो अरू बंदा पाहुता हो, और तास्कारण के र्यां साहित्य कि की के dear sound के रिंदा हो को बंदा बंदा भिन्ना वेक र लेखन खालके ज्ञाँ अनी भन्नो भावक दो ॅसलीं सिर्जना क्लाव किसी एुदिका बनाई गो थे हो अनि तियो क्लोब ले चाई बित्थे पत्रिका निकालने आत ले लेखे रहू एसता एक्टिबिटी जरू हरे एक सुक्रबार अतिरिक्त क्रिया कलाप बने रहू बिविद्ना गोस्टी अरू बाद विवाद सिर्जना सुनावनी इसता हुन्तियो। तियो सबे बातावरान ले गरदा खेरी चाहिए, आमी वित्र भाय को, कुने रूची लाई अलिकती बड़ी जागरीद गर दियो अला, तेस पछी कवितार लेखन थालियो, और विस्तार है सचेत हो जाना खेरी, समाज लाई आलोचनात्मक ढंगले हेर न सकने छ्यमत अभिका समाज लाई अरने द्रिश्टिकोण पनी अवस्चे फराकी लोँ अदे आयो, र लेखन को साधना पनी बढ़ दे गयो, अभ्यास पनी बढ़ दे गयो, र तेसली गरदा खेरी चाहिए, आले सम्मा साइतिक रचनामा र प्रकासन मा निरंतर तापाई राखे को अवस्ताओ यू समय मा तपाई को पहिलो स्त्रिजना लाई, सम्झानु परो बने, कस तो स्त्रिजना गरनु बादियो, तिसे याच छ तपाई लाई ठाकई बनना ता अईले गारो छा, किय थियो बनने तर इस्कूल मही हो, इस्कूल मही कती कक्षा पढ़नों थियो तपाई कि आपाई साथाकषिया मा तीरा होनो पर ठाकई यही रचना मेरो पईलो हो बनने चाहिँ, अपुछी थाखाई ना कुण चाहिँ, किना बनने लेखियो, सुनाईयो, हरायो, सक्कियो तर पहिलो प्रकासित राचन आची मेरो छ्यालिश साल में, निकी शमय लेखी चके बाची, मों कॉलेज मां इंट्रमेडियाट मां पड़ी राखे गो थें, तेथि वेला आची यूटा बिचार बनने पत्रिका थियो, जहाफा बाटे प्रकासित उन्ते हों ते जहाफा में थ इसकुल जिवन देखीने स्रीजना यात्रा शुरुगर्नु भायो यू साहित्य स्रीजना गर्ने धेरेई प्रतिवाहरु मद्दे कसु इले पनी प्रेणा नलीकन स्रीजना नगरेको खुराब बताऊनोंच यहां लाई पनी सहित्य श्री जाना मा प्रेणादीने दिस्तो कोई ब्यक्ती हुनुनुनुछ युटा था स्कूल को बातावरन को कुराब आए। अरको कुराजी किया भने घर मा पने मेरो अली किती साहितिक बातावरन नहीं थियो। मेरो बुगा गीत रू कभी ता अरुलेखन होंती हो। जिल्ला मा युडा साहितिकार को रूप मा स्ताफित नहीं होंच। वहां उताई भसनु भकोलेगरदा खेरी युट राष्ट्री संचार माध्य महरूमा वहांको पहुच पुगे राष्ट्री स्तारमा तेती चर्चामा आऊनो सकनु भाए ना तर लेखन को इसाबमा वहां जिल्ला माचे प्रतिस्ठीत होनोंच। तेले पन युट्या भाए पहुच्छ भाए पनी घर भीट्राय पनी भाए और मेरो दाइ पनी अईले प्रतिस्तित थैते कार उनोंच। यहार ले नामपनी सुन्नो बखोला विश्माव उप्रेती अनि घर भित्राई तेस्तो बातावरन भखोले गर्दा खेरी लेखना पर्छा भन्ने कुराचाई कताई थियो अला अंतसकरन मा तिस कारण अब घर भित्र को बाता वरन, स्कूल को बाता वरन लेने प्रेरीद गरे होला यो तपाईलाई आपनाई पिता को स्रीजनाले प्रेणा गरे होला यहांको पिता को नाम पनी एत्ति खेरा आमे उठाऊं वहां स्कूल, हाई स्कूल टीचर होनों तियो भक्ती उप्रेती हो वहांको नाम अईले ची वहां अवकास जिबन बिताई रनो बाको छो रशेर्जनापनी गरी रनो बाको छो अईले वहां ची खासकरी गना गोम फिर यहोडा ची अवकास जिबन रेटाईड लाइफ को अईले अवस्तामा उनोंच यहांको सैचिकी साबले बेक्तित्त लाई हर्दाखेरी अर्थ सास्त्रमा एमे गर्ण बायो नेपाल भित्रे वसेर तिसपची लंडन गयेर पत्रकारिता आम संचार तथा पत्रकारिता विशेमा इसनातको तर गर्ण बायो साहित्य छेत्रमा लागने मान्चेहरू प्राय प्राय नेपालीनी पढ़नु पर्छा बन्छन तर तपायीन लेता नेपाली न पढ़े रापने साहित्य स्रीजाना गर्ण बायो इसमा की बन्ण उन्छा हाईना त्यो जरूरी छेना साहित्य बनेको संचार मा बायका विशेहरू सबै छन साहित्य वित्रा বાદમ বિં বી বીં বીત বશાસમ বાદં বહીત বન বં Richards বાદય বં বહીત বતསે ব bak বી বશે বશીત বંદી বસાė বચેব્ব বે प्रतेक मानचेले अनुभु ले अनुभूवभ गर्षा अनुभूती संकलन गर्षा कुढ़ी पनी घटना प्रती उसको प्रती क्रिया हरू वोनुच्छ कथीले ब्यakter गर्षन, खासगरी साहित्यकार अरले ब्य embedded गर्षन, कलाकार अरले ब्यời electronic गर्षन अलिकति तेस्मा बड़ी इंगेज होना लाई, बड़ी तेस्मा चे लगाप चे शेर्जना होनच होला तर मलाई चे तेस्तो जरुरी छो साहित्याने पढ़ना परचे नेपाली साहित्या या अंग्रजी साहित्या साहित्य का धेरे विदाशन तर यहां ले विशेशकरी कविता र निबंदलाई स्रीजना यात्रामा प्रयो करदे आउनु बाएको छा इसको कुनाई कारण छाखे मा क्ये चाबने मेरो अब आपनो रुची बनू मेरो रुची चींके यह बन्दकेरी बास्ताविक ताल लेखने यह, रियालिटि राइटिंग वहनर्च मो यह फिक्षं मा आख्यान मा मलाइ ते रुची लागे ना, शुरु देखी नहीं आख्यान मा छी काल्प्निकता बडिया उँँँँच काल्पनिक पात्र हरू उन्चन, काल्पनिक घटना हरू उन्चन, यहुटा कथा बुन्ने र आपना मन का कुरा त्यों कथा मार्फद बनने काम चाहिं आख्यानले गर्छा, र मेरो काम पनी क्यो हो बने, मुँँ डकुमेंटरी में करूं प्रफेशनलली, ब्योसाइक रूप म माँची माइले भिडियो ब्रित्त चित्र हरू बना गचु, त्यों पनी क्यो हो बने, रियालीटी फूटेज माई, रियल पीपल, रियल लाइफ माथी काम गर्ने कुरा आओ, र कभीता पनी क्यो हो बन्दा खेरी, तवाएक कुने तेस्तों फिक्षन बन्दा पनी, त्यों फरक को फरक फरक किसिम कानुबाग अरू छा निसमा, किना बने, संसार चे बिभित्ता पोण चा, रुची बिभित्ता पोण चा, तर मेरो आफनो कुरामाची कभीता पड़े र प्राप्त गरेको जुन आनन्द चा, त्यों अहिले सम्मा अरू कुनैपनी मनरंजन का माध्य अरू कुनैपनी ले तेल्लाइचे प्रति स्थापन गर्न सके को इस्तिती चाईना, कभीता लेख्था र कभीता पड़े, किना बने, अहिले सम्मा यो क्ये चा बने, कलाको पनी सर्भाधिक परिस्कृत माध्यम कभीता हो, त्यों सिधा बनाईवे न, त्यों कला हो, रत्यो प्रति सिर्जन आओ, तिस पाट प्राप्तगरने आनंद पने तेस्ते होंचा, तर भनिये कोछा कभीता कम पड़ी चाई बने, अब मलाईचन के लाख्षा बने, जसली कभीता पड़ी राखे गोछाई न, उनियारे तेल्लाइ मिस्गरी राखे गोछान, त्यों आनंद ला होंदा योपनि रियालिटी राइटिग ने ओ, आपना विचार अरू, आपना अनुभूती अरू, आपना दृस्टिकोण अरू, आपना बिसलेशन अरू, लेखने माध्यम बाकोले गर्दा खेरी, मलाईचे मिरो खास रूची चाई यो रियालिटी राइटिंग मा बाकोल उचाहिको मंदीर स, यो मल्लकाल मा भुपतिंद्र मल्लले बनायको मंदीर हो, यो मंदीर मा मैले documentary मा काम गर्दा खेरी, research गर्दा खेरी, मैले बृत्त चित्रपनी बनायको चुँ यो मंदीर को, मला धेराईनी मत्यस मा engage बाये छुँ, तियो न्याता पोल मंदीर को research गर्दा अर डोकुमेंटरी बनाऊँदा, मैं ले न्यात पोल बने रा सिरीज ने कविता हो लेहें। पांच ओटा कविता को याउटा सिरीज छात्यों त्यस्मध्दे मा याउटा कविता सुनाऊचू योचे इं प्रेम कभी थाओ, यो न्यातपोल मंदिर येवटा छा, रतिश को करीब एक किलोमेटर जती टाड़ा और को येवटा पोखरी छा तेया भक्तपूर्बा, जसलाइ खंचा पोखरी बनचा, अब योचे न्यातपोल मंदिर खंचा पोखरी को प्रेम होयो, न्यातप अबितामा प्रतिविंबीत होंच, संसार मा एउटेई आखाच मलाई अपलक हेरी रहने, प्रत्ते एक बिहान मैले आपनो अनुआर हेरने, अईना एउटेई चा संसार मा, म सारही हैरान होंचु, हावाले तिमिलाई मुसारदा, लाह कोशिस गरदा पनी, आपुलाई ठम्य नहीं सक्दी न तिमी भित्र, म कसरी भोलूं, घाम डुबने लागदा, छड के नजरले हेरेर, लाजले तिमी मुस्कुराएको, खंचा पोखरी, आखा बंद न गराही। टीवेफेम, एक से साथ मेगार्ज, सुन्दे गरन होलाएं। टीवेफेम, एक से साथ मेगार्ज दारा, प्रसारित कारेक्रम, साहित्य संबात को, त्रिसठ्यों स्रिंखला माँ चाँ। आजा हामी सगा, साहित्यकार, टंक उप्रेती होनों छ, हामीले वहांका के कविता सुनाई सक्यों, स्रोता समक्ष, वहांका कृति का बारे पने कुरागर नहीं छ, कृति पने पहां छोट आई सके काशन। यो संख्यात्म किसापले भन्दा बने, गुणात्म किसापले एरों कृति को संख्याल आई। यो साहित्य यात्रा शां गई, यहांको सैचिक इस्तर अथवा कलेज जिवन पनी छ, अर्थ शास्त्र पढ़नो भायो, तिस पची लंडन पुगनो भायो, यो छोटो गरी यो लंडन यात्रा को बारे बताई दिना उसना। किवो बंदाखिरी मो मेरो यो सैचिक प्रिष्ट भूमी चाहिए अलिकति गुमावरो किसीम को चाहिए। मुआ स्कूल साके पची बिजनेस अड्मिनिस्ट्रेशन को स्टोडेंट बाई. मुआ मैची कैमप पसम सा, जहापा काही कैमप पसम मुए लि ते हैं, Intermediate साके, तेस प्षे मेंनेजमेंट पढ़नेशनी मनेंशनी माक्तों में मनेमान क्यम्पास अुद स होड़नी दो की चेंटनी होगी ऑर में कि précisला सेलनी केकी पदाश। अनि क्ये बहु बने मा त्यो पड़दाई गरदा खेरी मास्तरस को फस्ट इयर माई जानादा खेरी चाहिए साइते तमा लेखी ने रहन थे ते ते ती बेला पने मेरो ते आफनो किसिम को गती मा ते चली राखे के थियो ते बेला नेफाल टेलिविजन ले केही कारेक्रम प्रस्तोता बने रा विज्यापन खुलायो ते बेला मलाई बने रूची लागयो टेलिविजन माचे प्रोग्राम प्रेजेंटर होने प्रोग्राम प्रोडूशर होने रूची लागयो अप्रिकेशन आलें यह तो मेरो एकोनोमिक्स को पड़ाई चली राखे गो थी हो अनि जब मो तेहं सेलेक्ट बाएं तेहं सोट लिस्टेट बाखो दो य-3 सह जाना बदे 20 जाना चान्दा मो पनी परें तेसमा तेह पचि मो यह तो टेलिविजन प्रोग्राम प्रड़क्शन रप्रेजेंटेशन को ट्रेनिंग लिना मोगा पाएं तो लिए पचि के बहुने मेरो पाट टाइम जाब जस्तो बाएं युनिबर्सिटी मा पड़ दा तेहां पड़नी जुन फूर्षत को समय चा तेहां डॉ दोकुमेंटरी बनाओने जुनिबर्सिटी मा पाकिट खर्च निकालने आपनों पड़ाई को खर्च निकालने यसतो किसीम को मा चली राक्यों जब मेरो पड़ाई सक्कियों तेहां को जेनरल मैनेजर ले चेहां अब फुल्टाइम जाब गरती मिया बंद्र मल अधी भन्न इस न चाहिती कारेक्रम चलाओ ने प्रफेशनल अरू चाहिए तेहाँ बठ एकजीद वाक आवस्ता रही चाए रहा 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 है। जो इस न चाहिए पर आपके सुप न में चाहिए प्रत रहा है। इस पचलचर मां बड़ी फोकस गर है बाओ अपिसले है। नेपाल टेलिविजन प्रभेश करदाको समय भी नी बताया दिना शना यो नेपाल टेलिविजन प्रभेश करदाको समय तो पहीं जुन समय में एप्लिकेशन दिये रहा जागीर खान अथा पाट टाइम जब पकेट खर्चब में बननु भागी तिसको लागी Nepal टेलिविजन प्रभेश करनेगु तियु शमाई नेपाल चेलिवीजन मा प्रवेश करेको समय ची पचास को दसक को सुरू मा आओ बनेको 1994 मा ची यो सान मा तेती बेला उटा ट्रेनिंग खुलेगो थियो तेस पचादी ट्रेनिंग सक्के पची ची मेरो पाथ तायम जोब जस्तो लीजर को टायम मा यो प्रोग्राम बनाऊने बंदर कोंट्राक्ट साइन गरनी तेस पची प्रोग्राम बनाया पची उले पैमेंट दिन थियो खर्चा निसके थियो यो पचास को सुरुती रहो जब मेरो पढ़ाई सक्क्यों अनि मा पच्पन्न देखी ची परमानेंट प्लेस्मेंट मा मेरो ची इस्ताइस जोब से तेहां बायो तियो गर्दा ही जाना दाखरी कुल्चरल प्रोग्राम अरू बड़ी गर्दा ही गर्दा है इकनोमिक्स डिग्री ले मेरो नॉलेज्दे माला सपोर्ट गर्यो तेहनेरी तरह प्रोफेशनल लाइफ माचे एकनोमिक्स को तेती यूजना बगोली मास मेडिया पढ़न पचा बनने लागे रहा माईले अपलाई गर्यों फर्चुनेटली युटा तेती बेला के भू दाखरी इंटनाशनल स्कॉलर्षिप ग्लोबल कॉम्पिटिशन मा मा सेलेक्ट बाएँ तरह ले गर्दा खरी माला जाना अज़ बाता वरन भायो और मास मास्रस तेहां बटा गरेँ अनि ओफिस ले पने माला सपोर्ट गरेँ पेड लीब दियो तेह पेड को लागी रो माचे तेह साबले पड़े रो माँ फर्के रो फेरी आए रो आपनो काम को निरम तरता अज़ दक्षता का साथ अज़ जागरूपता का साथ मा कामगरी राखे खुछ अईले पनि हमी साहित्य संबाद माँ छों, हमीले साहित्य कुरामात्रे अगाडी राखी राखे का छों, स्रतार समक्ष पस्की राखे का छों, यहांको बैक्तितो पत्रकारिता छेत्र माँ उत्तिके उच्चद देखीन छो, अनि पत्रकारिता विशय माँ आमसंचार तथा पत्रकारिता क अनि युटा समयोग बंडुस मा टुथाउजन्जिश्स देखिया एताया मा फोर मा फरके रब फरके टुथाउजन्जिश्स देखिया चैनि यह सेंट्रल डिपार्टमेंट मा समलगना हो देया काचु। के बहुँ बंदा खेरी यहां यहां आउनुको पछाडी यहां सहप्राध्यापक चिरंजिवी खनाल दर बद्री पावडेल उहार होनाँचा। उहां ओनाय भन्नुभा उहां अर्ले लिया अउनुभा यहां यहां यो ग्लोबल सिस्टेम and international journalism बंदे इऊटा मोडुल छाई तोह पड़ाई दिने मानीं ुवहां वायं। तो मैं ले हैं यहां सघाउन पर्यों बंद्रा उहां हाटले बन्नुब और मैं ले बने नाहीं बनना सकी ना तेसपची मा आये मैं तेसपचाडी निरंतर रूप मा मैं यहांको मास कम्मुनिकेशन जॉर्नालिजम को स्टुडेंट अरूशी तो अंतर क्रिया मा छू यो मेरो लागी पने यहां अपचुनिटी हो किना बने शिक्षाड बने को केबल यहां वन वे किसीम को डेलिबरिंग अफ नॉलेज मत रहे होई ना तो एक किसीम को सिखाई पने हो त्यसकारण ले गरदा मा प्रत्यक बर्षा आउने नयाब्याज बाटा के नके सिखी राखे गोछू के नके अंतर क्रिया गरी राखे गोछू रा पोटेंशियल लीडर हरोन तिनियारू भावी नेता हरोन आपनो छेत्रको कम्निकेशन पड़ देछन कम्निकेशन का लीडर सरून रा उनियारू सिता जुन अंतर क्रिया होन्च तियो छे मैं ले इन्टैंजीबल एसेट बन्चू नदेखी ने संपती किना बने तियो सपपई बोली सटेन ठाव मा पुगदा खेरी आपूले दियेको इन्पूट को प्रयोग होन्च बन्नेचे मेरो विश्वास सत तिसकारन मा खुशी बनीचू यहांले पहिलो पटक उच्च सिक्षा अर्था सास्त्रमा लिनुवायो तिसलाइ कोसरी प्रयोगरी राखनुवायो को छा पत्रकारीता चेत्रमाई ठूलो लगानी देखी न्चा अईना इस्तो छा जस्तो कुनाई पनी विशय हरू एउटा यो समाज को अजर आमरो संग भूजना लाई better understanding of society को लागी कुनाई पनी विशय मा भःको knowledge ले सगाउँ छा जस्तो media बने होनी journalism, media, mass communication को कुरा हरू गर्चाउँ यो पनी छुट्टे ही तेसलाई economics बाट चुट्टे है रो, politics बाट चुट्टे है रो, society बाट चुट्टे आया रो, अध्यन गरनू सकिन दे न कीना बने तिया लगानी छ, कीना बने तिया नाफा छra अने तेसले लगानी नाफा रअर्थिक स्वार्थ अरू को असर पत्रकारिता को अंतर वस्तुमा पनी छा कंटेंट मा अब यूस को बेटर अंडरस्टाइंडिंग को लागी मयले जुन मेनत का साथ पड़ेगो थें तेसले मला स्वागा आये काई छा तेस कारण मला कुने रिग्रेट छाई ना हमें साहित्य संबाद मा अचाँ मैले इसलाइ दर्याई राखनू परने अवस्ता अनुभुति का अक्षर हरो यहांको पईलो कृती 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 कृतो कृतो कृती हो इस पारे छोटो मा बताए दिनो उस्तुमा मेरो मूल लेखन बिदा कविता ने हो तेसमा पने प्राराम्बम मा मैले लामू समय सम्मा छोटा कविता आरू लेखें रा पछी लामा कविता रा छोटा कविता दुए लेखें योची मेरो प्राराम्बिक खंडका खासकरीकन पचासको दसको रा चालिसको दसको अंत्यति माले लेखे का कविताहरु को संप्कलन हो यो य स माँचे 70 बंदा बड़ी कविताहरु संपली छन, यो चोटा कविताहरु kسب रोma video कभिता बने को नारा होई ना, तो कलात्मक प्रस्तोती होनु पर छा, रा मेरू सहली ची कस्तो छा, बन्दाखेरी, मैले बिम्भ हरुको माध्यम बाट, प्रतीक हरुको माध्यम बाट, तो कभिता को युटा सम्रचना तयार गर छू, रा अर्था अरु चें तेसको पचिलती होन्चन, तेले गर्दा, सोजई युटा कभिता बने रा नारा हरु डेरा ही सुनिंच अईले, जसले कभिता ला अवमुल्यान गरियेको छ, कभिता को कलात्मक पक्षिया ला घटाईयेको छ तेसमा, रा मोची तेस्तो माँ अभ्यास गर दीना, अनु भूतिका अक्षर अर स्वादा हरु डेरा हरु, डेरा हरु, साब्दा हरु को ने पत्य। तेसमा प्रोलास सिंदुलिय होनों च एसरी हामी 5 जाना कभी हरू को चे सम्यूकत संग्रा हो तेसमा आपनो आपनो खंडा च रा तेसले त्यो बेला खाली कभीता को लागी मत्र होई ना प्रिंटिंग टेक्नोलोजी मा पनी पछिलो समय मा आयेको कभीता प्रकासन मा आयेको जुन प्रभीदी थियो तेसको प्रयोक गरियेको च तेसमा कभीता आरो प्रायक होनते बने सिंगल कॉलर टू कॉलर मा चापें थे तेसमा गाडी तेसमा मल्टी कॉलर कभर भको रप्रतिक कविता मा चें फरक कलाकार को कलाकृती पने तेसमा राखियेको खंडा अरू गरियेको तिस्तो किशिम को चीज थियो रह तेले तियो समय मा केई न के प्रवाप सेर्जना गर्यों बन रह आमियों अईले फरके रहेर चाहों तेसलाई यहांका दउयोटा क्रितियारू लामा कविता का क्रिती चन गजुर पगलिये ऱ और को निगूरो को खराणी इह दउयटा क्रितीयारू लामा कवितारू समय टियेका क्रिती होन तपाईले छोटा कविता मा एकदम ही छोटा कविता स्त्रिजना गर्नु भायेको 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 छोटा कविता यह रोदका को आकारमा आएपको उतके हितव अला कि भी खेला कि अला गाराम काभिता जान थे ज तुब हाग आर खुल दे तह तो हो तो शकारमा आएफ पाला किक्ला पेल यह किìn अला किम्स के जान उन्हीं कजान पालती enti सાबमा पनी तेशको निर्माडर प्रस्तुतीकोई consistent में पनी सचे ततापूर्भक लेखियेका कृविता हारू उन तेसमा प्रयक वयका प्रत्यक भिंबा अरू सार्थक्षं, में दाविछं रहा ने पहला परंपरा गद खंडक आभ्यको किसिम्ले लेखने गर्शन, मेरोथ सैली तयो होई ना, महले बिचार रा बिचार को बिसलेशन रा बिचार को बिस्तार, तयो किसिम्ले सचेत्ता पूर्बद यो लामा कवितार। सिर्जना गरेगा चुँँ, तवाई वन्णच गजूर पगलिये रहा, तो संताउन्ना सालमा प्रकासिद भायो, तेती बेला देश चें द्वंद बड़ा फशी राखे गोतियो, द्वंद को चरमत कर समा देश पुगी राखे को अवस्ता थियो, तेती बेला के थियो बंदा खेरी, राज्त अंतर सक्रियब भाया आई राखे को दिए गजुर पगली न पर चा रा तिया नया सिलाले आग तिया श्वन पत्र लेखिना पर चा इतिया आथ श्वन पत्र बने र ते थुली जोखिम मोली अर लेखियेको कबिता थियो रा आटगर अर प्रकासन गरीयेको कबिता थियो तर तमी एहर नोस तेश ले 62- Ur शवन तियो पचिया आया रा सार्थक बायो रा अईले चिंके छवा बंदा चिंताग गुराया अबनोच एक गजुर पगलियो तरा कयों गजुर अरुशिर्जना भई राखेगो चना अईले को समय मा तियो पनी अनएसेप्टेबल बन जो मा किना अरुँ गजुर अरुशिर्जना भई नको लागी ये उटा गजुर जें परंपरागत गजुर जें ढालीयेको होई न पकई पनी तिसकारम तियो कविता आरु तियले अली किती लामु ब्यक्या मागने बकोले तिस तो डंगले लेकियो नीगुरो को खरानी, नीगुरो को खरानी वनेको इसमा मानविय संबेदना, खासकरी नेपाली मन को संबेदना को इतियास से इसमा रह वयचारिक इसाब मा निगुरोको खराणी बनेको देश मा धुप्रई क्रांथी अरूब आयको छन। क्रांथी बनेको मातो, जन्ता बनेको मातो हो। मातो बनेको एकदम फाउंडेशन, ग्रा गॉण, सबवंदा ठूलो जग जन्ता हो। तेहां बाट निगुरो उम्रिंदा कसरी उम्रिंछा, आकास छेड़ चु मा बनने गती मा तिभ्रता का साथ यस्तो जोश्यर निसकेंच, जशरी यो देशका नेतारो निसके एका चन, मा संचार बदल चु, मा जनता पक्षय मा कायम गर चु, तर जब उने अरले युटा उच अंदोल अंडे उचाई लिन्छा, तर नेतार ले जईले पनी के गरेको छन बन्दा, सम्झावता गरेको छन, जशरी निगुरो एउटा उचाई मा पुगे पछे नुई इन्छा, डल्लो पर्छा, जोग छा, र तिस्तो किसिम को प्रभिर्ती ची, आमरो नेपाली समग्र इतियास, संस्कृती मा राजनिती मा और जुंचुके छेत्र मा पनी यो निगुरो प्रभिर्ती देखियेको छ, र यो निगुरो प्रभिर्तीको खरानी नहुन जाल सम्हा, नेपाली जन्ताको मुक्ती संभव छोई नुधा, तिसकारन निगुरो खरानी आउशिक सह लिए अमें कारेक्रम को अंत्यमा आई पुगे काछूं प्राविदीक मित्रले समय सक्कियेको संकेत गरी शक्न वहेको छब छोटो गरी उत्तर को अपेक्ष्या गर्छू यहांले कभीता रा निबंद स्त्रिजना गर्ना उन्छा कभीतालाई तपाईले आपनो परिवासामा कसरी अटाउनोंचा अभिवेक्तिको अत्यांत प्रभाव साली रस्वर्वत्तम माध्यम कभीता हो निबंद चाई क्यो होनी निबंद युटा निर्भंद भायर सीमा हरुमा नभाधीकन अनुभूती बिचार द्रिष्टिकोन अरलाई कलात्मक डंगले प्रस्तोत गर्ने अरको साहित्यको बिदा हो साहित्यलाई परिवासामा अटाउनोंपर दा यो धरै ब्रिहत कुराच साहित्य तरह किछ बने अक्षेर का माध्यम हरुबाट आपना अनुभूती र विचारलाई प्रस्तोत गर्ने प्रभापकारी कलात्मक माध्यम बनना सकेंचे साहित्यलाई अन्त्यमा साहित्य संबाद सुनी राखनो ने सुरतारुलाई यहारलाई अमरकुरा ध्यानपूरभक संधिन वाव कृत अपन गर्शू साहित्यले जिवनलाई सार्थक बनाऊना को लागी कलात्मक बनाऊना को लागी सोच्ट्र सब्यतालाई परिसकार गरना को लागी साराई ठुलो योगदान गरना सक्षा तेसकारन साहित्य पड़ू साहित्य को शेर्जना करूं धन्यवाद यहां ले साहित्य संबाद मां समय जिकेरा आमिलाई यात्रा भरी साहत्य न वयो धेरे धन्यवाद यहां लेपने धन्यवाद देने से साहित्य संबाद को 360 श्रिंखला मा आज हमिले साहित्यकार टंकव प्रतिशंग साहित्य कफ काफ कर्यों साहित्य संबाद कारेक्रम को 360 श्रिंखला को अन्तियमा आइपुगे का सों प्रत्यक बुदबार बिहां 37 बजे देखि आठ बजे सम्म टीवेफेम 107 मेघार्ज मा सुन्न सक्नों नेछ कारेक्रम साहित्य संबाद यदि हम्रो कारेक्रम मा सभागे उन रचना पठावन उन्छ अथवा कुनाई सलहा सुजाब दिन चाहन उन्छ बने हम्रो ठेगानाओ टीवेफेम 107 मेघार्ज रत्नराज लच्मी केमपस प्रदर सनी मार्ग कारफान्डव हम्रो इमेल ठेगानाओ टीवेफेम 107 एट जीमेल डट कम हुस्त आजलाई साहित्य संबाद कारेक्रम का निर्देशक भगवान चंद्रग्यावाली प्रभिदी का सयात्रे प्रेम लुइटेल एबं कारेक्रम उत्पादनमा सहयो गर्ण होने स्ट्रिजन्सिल युवा पत्रकार सम्भवकार सम्पुन साथियोर लाई धेरे धेरे धन्यवाद अरको बुदबार बिहान 37 वजे भेट वने नहीं छ लुटेल दिनेस लाई बिदा दिनोस नमस्कार